आज संसेट के समय आप एक कमाल की चीज़ कर सकते हैं जो आपकी जिन्दकी आपका confidence बदर सकती है एक खास tip आपके लिए लाई हूँ शो में बीच में दूँगी छुपा कर surprise package है और क्या-क्या surprises हैं आज ये जानते हैं शादी नहीं हो रही है या पसंद का जीवन साथी नहीं मिल रहा है तो तुलसी जी के खास उपाई आपको पहँचाएंगे फायदा गर्मियों में रखे सेहत का खयार खती इमली करेगी कमाल अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए क्यों नीम और बर्गत के पेड़ की पूझा की जाती है जानी इसके scientific reason घर की छोटी-छोटी चीवों से आप बन सकते हैं खुबसूरत यही खास चीजें आपके लिए लेकर आई हैं अपनी राशी के इसाब से अपने ही अगले दिन को बनाए बहतर क्या खास टिप और क्या खास समय पर उस काम को करना है यह जानेंगे तो मैं आपको बताऊंगी कैसे आप परिशानियों को दूर कर सकते हैं मुश्किल दूर करने के लिए आज के दिन एक खास सुपाई हैं क्या करना है यह जानते हैं आप 800 ग्राम्स चावल किसी बर्तन में रखें उन्हें कच्छे दूद से धो लीजे दिहान रखें कि जिस दूद से चावल को धो रहे हैं उसे किसी अलग बर्तन में रख लें फिर यह चावल लेकर पूजा स्थान में जाएं वहाँ सफेद रंग का कपड़ा बिछाएं और यह चावल उस कपड़े पर रख दीजे फिर क्या करें इसके बाद यह मंत्र ओम, शम, शनिश्चराय, नमह, नमह इस मंत्र की एक माला का जाब करें फिर इस चावल को कपड़े समेच ग्यारा बार सिर के ओपर से ख्लॉक्वाइज घुमाएं और पानी में बहा दे दूद को किसी डॉग को पिला दीजे आपकी बादाएं दूद हो जाएंगी बादाएं कहां से आती हैं प्रॉब्लम कहां से आती है जब कोई प्रॉब्लम हमारा मन रजिस्टर करता है और क्याता है उफ ये तो परिशानी आ गई परिशानी बढ़ना शुरू कर देती हैं तो मन का कारक है चंद्रमा और चंद्रमा की चीजे हैं दूद चावल तो इनको हमने पूजास्थान पर दिया और इसको हमने किसी डॉग को पिला दिया यानि की साटन का उपाई किया बाधा को दूद किया और साथ ने हमने इसको बहते पानी में डाल दिया बहता पानी यानि की मून शंद्रमा हमने अपने मून को स्ट्रॉंग किया और परिशानी को दूर किया इससे आपकी परिशानिया हो जाएंगी दूर जरह सुपाई को कर कर देखिए एक और उपाई बताती हूँ जिससे आपकी परिशानिया होंगी दूर बर्गत के दानियन की ट्री का एक पेड़ का पत्ता ले आए फिर थोड़े से लाल सिंदूर में सरसों का तेल मिलाकर एक सुल्यूशन बनाए इस सुल्यूशन को पेड के पत्ते पर इंडेक्स फिंगर से जो भी परिशानी आपको कर रहा है जो आपको तंग कर रहा है उसका नाम लिख दीजे फिर क्या करें फिर ये पत्ते को रख दीजे जब ये पत्ता सूप जाए तो दूसरी साइड अपनी इच्छा लिख दीजे फिर इस पत्ते को घर के पूझा स्थान पर रख दीजे इसकी पूझा आर्चना कीजे एनरजाइस कीजे ध्यान ये रहे कि पत्ते को जब आप रख रहे हैं तो आपकी इच्छा, आपकी डिजायर वाली साइड उपर हैनी चाहिए फिर इस पत्ते को पानी में बहा दीजे आपकी इच्छा पूरी होगी और वो जो परिशानी कर रहा है इंसान वो आपको परिशान करना बंद करतेगा बच्चे जब पालक को देखते हैं तो यू मूँ चड़ाते हैं लेकिन क्या आपने बच्चों को कभी लॉजिक बताया है कि पालक क्यों खाए क्या आप खुद भी खाते हैं? अगर नहीं खाते हैं तो अपसे खाने लगेंगे आप भी और बच्चे भी जब जानेंगे उसके धेर सारे बेनेफिट्स पालक की बात तो आपसे करेंगे लेकिन आप उस चीज की बात करते हैं जो आप बड़े शौक से खाते हैं यानिकी इमली, इमली मुवे सुनते ही पानी आ रहा है, क्या कमाल करती है आपकी हेल्थ के लिए ये जानते हैं, बच्चे तंग करते हैं, खाना नहीं खाते हैं, क्योंकि भूख नहीं लगती, तो चलिए बच्चों की भूख बढ़ाते हैं नाच्रल तरीके से, वो भी टेस् इमली से, 25 ग्राम्स इमली का वो ले लीजे, गुदा, उसको एक ग्लास पानी में मिला दीजे, दो तीन घंटे इसको छोड़ दीजे, अच्छे से मैश करकर इसको चान लीजे, इसमें जितनी जरूरत हैं, उससे साब से मिश्री मिला दीजे, एक लॉंग पेसी भी मिला दी इन सब को अच्छी तरह मिक्स कर लीजे, इसे कुछ दिन, रोज, दिन में एक बार पिएं और बच्चों की बूख बढ़ने लगेगी किसी जरूरी काम को करने के लिए एक खास तरीका होना चाहिए, ताकि आपका जरूरी काम पूरा हो सके इस काम की बात करेंगे आपकी राशी के हिसाब से, तिकिन उस से पहले जरूरा आपकी आदते सुधारों, पालक की आदत आपको और बच्चों को दोनों को डालने हैं क्यों ये तो आप सुनने के बाद ही तैक कीजिएगा पालक कितने काम की चीज है आपको बताते हूं अगर आप एक कप पालक को का जूस निकाल कर दिन में दो या तीन बार पीते हैं तो इसे पीने से blood related problems दूर होती है आपकी body में blood बनना शुरू हो जाता है blood circulation अच्छा होता है आपके चेहरे पर और आपकी body में निकार आता है अब इतने सारे फाइदे हैं तो पालक जरूर पीजिए खाईए किसी भी form में पालक को लीजिए और अपनी रंगत को बदलता हुआ देखे जब आपकी खुबसूरती आती हैं तो लोग कहते हैं कि चांद पर भी दाग होता है थोड़े बहुत दाग तो चलते हैं लेकिन किसने कहा कि दाग अच्छे हैं चेहरे पर तो बिलकुल नहीं तो कैसे हटाएंगे ये दाग आपको बताऊंगी लेकिन इससे पहले आपकी राशी और आपके दिन को जरब ताल मिल के साथ बिठाते हैं ताकि जो काम करने जा रहे हैं उसमें सक्सेस मिले मेश राशी वाले येलो फ्लार ये येलो फ्लार की फोटो इजी तरीका एक इमिज डाउनलोड कीजे आपने फोन पर लगाएगे और जाएए काम पर देखे काम कैसे बनते हैं और आपका लखी टाइम है सुभा साथ बच कर तीस मिनट ब्रिशिप राशी वाले लोग रात को जौ और साथ में कुछ ड्रॉप्स शहद की उसपर डालकर रखेंगे सुभा बर्ट्स को खिला देंगे और आपकी प्रब्रिम्स भी खत्म हो जाएगी और आपका लखी टाइम इवनिंग में 6-10 मित्रुन राशी वाले घर में इत्र या पर्फियूम लगाकर आप अगर घर से बाहर जाएगे तो आपके काम बनेंगे लेकिन इस एरिया पर इत्र या पर्फियूम लगाकर जाना है और आपका लखी टाइम मॉर्निंग 11 बचकर 5 मिनट करक राशी वाले लोग सुभा नहा दोकर 9 थीस की तरफ चहरा करकर गाहितरी मंतर का पाथ करें आपकी प्रॉब्रम सॉल्व होगी और आपका लखी टाइम है इवनिंग में 7.40 पीम नहाने के बाद सबसे पहले बोडी का कौन सा पार्ट आप पोंचते हैं क्या अपने पैर, अपने हाथ, अपना सिर, अपने गर्दन या बैक क्या पोंचते हैं यही आपकी परस्नालिटी के राज खोलेगा लेकिन इससे पहले आपका चेहरा कैसे ग्लो करें यह जानते हैं अगर आपकी चेहरे पे चाम है तो देखने वाला देखता ही रह जाएगा कैसे बन सकता है आपका चेहरा ग्लोइंग यह जानते हैं थोड़ी सी मसूर की डाल रात को पानी में भिगो दीजे सुभा इसको पीस लीजे इसमें थोड़ा सा दूद और थोड़ा सा गुलाब चल मिलाकर पेस्ट बनाईए इस पेस्ट को चहरे पर बॉडी पर लगाईए जहां जहां डाक स्पोट्स हैं वहां वहां लगा दीजे आदे घंटे के बाद इसको स्क्रब करके धो दीजे हफते में तीन बार ऐसा करें डाक स्पोट्स दूर होने लगेंगे और कौन कहता है कि चान में भी दाग होते हैं आप बेदाग खुबसूरत बनेंगे अगर आप नहा कर निकलते हैं सबसे पहले टॉबल उठाते हैं टॉबल से कौन जी बॉडी का हिस्सा सबसे पहले पूँचते हैं कहां आपका बॉडी instant आपको लेकर जाता है पूँचने के लिए खास चीज आपकी परसनलिटि के राज खोलेंगे जानते हैं इस बारे में और इसके बाद मैं आपको बताऊंगी पूजा में कुछ साइंटिफिक लॉजिक धूनते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं पर पहले नहाने और टॉबल की बाद अगर आप नहाने के बाद सबसे पहले अपनी गरदन पोचते हैं तो बहुत जादा चिंता करने वाले लोग हैं आप लेकिन गाने के बहुत शौकीन हैं और बोलने पर बहुत अच्छा कमांड है आपकी सिंगिंग, टेली मारकेटिंग, आंकर या बोलने से जुड़ा अगर काम करते हैं तो आप बहुत कमाल करेंगे अगर नहाने के बाद आप सबसे पहले अपना स्टमक का एरिया पोचते हैं तो आप खाने के बहुत शौकीन हैं बेहद हस्मुक हैं अपने करियर में बहुत सक्सेस्फुल हैं साथ में बहुत जादा सेंटिमेंटल भी हैं आपके लिए आइडियल करियर्स हैं पहुचना शुरू कर दीजे ना अगर आप नहाते ही सबसे पहले हाथ पहुचते हैं तो आप बहुत जादा पर्टिकोलर हैं हर काम को करने के लिए आप किसी भी चीज को करने के लिए बिल्कुल पॉफेक्ट तरीका धूनते हैं आपके लिए आइडिल करियर हैं इंजीनियर Mathematician, Leaders और Scientist अगर आप नहाने के बाद सबसे पहले बैक पहुचने वाले हैं मेरी डॉर्टर सबसे पहले बैक पहुचती हैं तो ये qualities उसके अंदर हैं आप भी धूढ़िए ऐसे लोग creative होते हैं लेकिन थोड़े rebellious होते हैं हर काम को सही order established मतलब सही काम करने के order को establish करते हैं इनके लिए ideal careers होते हैं artist, painter, creative लोग होते हैं तो fashion designing, fashion styling, art, creativity से जुड़ावा कोई भी काम ये कर सकते हैं हम तो कल को better करना है न आपने कैसे करेंगे ये खास tips जब सुनते हैं तो इसे किया भी कीजिए और फर्क महसूस किया कीजिए बताओंगी आपको लेकिन इससे पहले मैं आज बच्चों के लिए खास segment लाई हूँ उन्हें समझ में नहीं आता और कई बार हमें भी समझ में नहीं आता कि क्यों हमारे बुजर्ग बता गए इसकी पूजा करो, इसकी पूजा करो, ये करो, वो करो वो लोग हमसे जादा बहतर scientist थे, क्या कहना चाते थे वो, ये जानते हैं हम कितने सारे rituals अंधा दुन rituals निभाते हैं तिकिन अगर इन rituals के पीछे हमें scientific तर्क मिल जाएं तो अपने बच्चों को convince करना, खुद को convince करना कितना अच्छा होगा कैसे हम इनको इमानदारी से निभा पाएंगे चलिए इसी तरह आज आपको बताती हूँ कि नीम और बरगत के पेड़ की पूजा क्यों बोल गए हमारे बुज़र्ग करने के लिए, क्या logic था इसके पीछे जानते हैं, जब आप इन पेड़ों की पूजा करते हैं तो इनके आस पास की हवा को इंहेल करते हैं इससे आपको health benefits होते हैं जादा health benefits के लिए आप दोनों पेड़ में से किसी एक पेड़ के नीचे बैठ कर क्रीम, क्रीम, क्रीम मंतर की माला का जाप करें क्रीम बोलने से आपकी अंदर की body detoxify होती है ये मंतर आपके mental level को बढ़ाता है और जब आप इन पेड़ों की हवा को इंहेल करते हैं तो आपकी जिंदगी बदलनी शुरू हो जाती है तो हमारे बुजर्ग इतने जादा scientific थे कि पेड़ पौधों के साथ उनको समझ आता था कि हमें कितना साइदा होगा आपकी body में जब अच्छे से oxygen जाती है साइंटिफिक रीजन से हमारी body को लाब मिलने लगा तो जड़ा इन rituals को follow करते हैं और scientific reasons को समझते हैं तो double असर होता है राश्यों के दिन को बनाते हैं perfect सिंग राश्य वाले लोग क्या करें आज लोग राट को jaw में थोड़ा सा गोड़ मिला कर सो जाएं सुभे birth को खिलाएं और आप देखें की परिशानिया कैसे चुमंतर होती है और आपका किसी भी काम को करने का lucky time है कल के लिए morning में 11.10 a.m आप लोग अपनी pocket में long रखकर घर से भार निकलें सैटन आपकी control में और सारी problems solve lucky time afternoon 3.10 p.m दुला राशी वाले लोग भई negativity दूर करनी है तो more का punk लेते हैं उसके साथ में थोड़ा सा silver paper रखतेते हैं ताकि Venus का effect भी आए और इसको रख कर जाते हैं काम पे काम कैसे नहीं बनेंगे और आपका lucky time है evening में 4.40 p.m प्रिश्चिक राशी वाले लोग शाम को पीतल के दिये में सरसो का तेल डालकर जलाएंगे घर में south direction में और सारी problem छुमांतर और आपका lucky time है रात को 8.30 p.m वक्त हो गया है छोटे से break का छोटे से break का लास्ट की चार राश्यों की बात करेंगे उनके दिन को perfect करेंगे लेकिन इससे पहले जो मैंने आपसे पत्ता गोवी और चकुंदर बोला था निकाय के रखें इसका क्या करना है ये जानिए छोटे छोटे पीसेस में चकुंदर काट ले और पत्ता गोवी भी काट ले इसका सलाद नहीं बनाना है इसको पानी में थोड़ी देर के लिए भीगा रहे फिर इससे पीस ले इस पेस्ट को आप अपने चेहरे पर लगाएं इससे आपकी स्किन की टोनिंग होगी आपकी स्किन चमकने लगेगी और ये जो जो छिट-छिट नहीं होते स्किन पर वो पोर्स दिखते हैं ये पोर्स भी गायब हो जाएंगे शादी हुई की नहीं हुई नहीं हुई तो आप करवा देते हैं आगे बताओंगी कैसे लेकिन उससे पहले राशी के हिसाब से आपके दिन को बनाते हैं बैटर बैनुर आशी वाले लोग कल राइट हैंड में चांबी का छला पहन कर किसी भी फिंगर में पहन कर जाएं सारा काम बनेगा और आपका लखी टाइम है मॉर्निंग 8.35 एम मकर राशी वाले लोग लेट पॉकेट में अगर मेल्स हैं तो लॉंग रखें अगर फीमेल्स हैं तो आप अपनी मतलब जो भी आप ड्रेस पहन रही हैं उसमें लेट हैं साइट पर थोड़ी सी लॉंग दबा दीजे आपकी रुकावते दूर होंगी शनी देव खुश रह कुम राशी वाले लोग खाने का थोड़ा हिस्टा अगनी वेव में डाल दें अगनी को दें और आपके सारे काम बनेंगे लाकी टाइम मौनिंग 10.35 एम मीन राशी वाले लोग यलो फ्लार्ज साथ में लेकर जाएं और उससे भी अच्छा रहेगा अगर आप पीली हल्दी की गांट ले जाएं क्याने कि कोई भी इटेबल, नेट कंजूमिबल यलो चीज अपने साथ ले जाएं और प्रॉब्लम घर छोड़ जाएं और आपका लखी टाइम आफ्टनून 2.40 पीम एक मेजर प्रॉब्लम का सिंपल सिल्यूशन आपको देने वाली हूँ लेकिन इससे पहले मुझे आपसे बात करनी है और अगर आपको मुझसे बात करनी है तो कैसे करेंगे यह जानी है मुझसे बात करने के लिए मेरी इमेल आइडी नोट कीज़ें familyguru at itvnetwork.com जिस उपाय से फाइडा हो रहा है वो वीडियो बना कर हमें बेज दीजे ताकि हम डीटियल अनालिसिस करकर आपको वापस बेजें और आपको जादा फाइडा पहुचाएं और अगर कोई बहुत बड़ी प्राब्लम है जिसको आप तक हमने cover नहीं किया तो हमें mail लिखे अपनी personalized photo handwriting और bird details के साथ और हम आपको solution देंगे आज हम डिली से बात करेंगे दीपक से दीपक MBA कर चुके हैं love marriage हुई लेकिन job भी नहीं है और marriage में भी problem आ रही है दीपक से बात करते हैं दीपक घर की entry में problem है घर की entry पर brass की strip लगा दीजे घर में southwest में दो पीले bulb जला कर रखें और साथ में रोज दुर्गा चालिसा का पात करें job जल लगेगी लेकिन हाँ दूंडे मेहनत से चलिए आपकी शादी से related problem है अगर शादी नहीं हो रही है तो इसका quick fix solution आपको देती है आप भूल गए लेकिन मैं नहीं भूली कि मुझे आपको बताना है आज के दिन नर्सिंग जयनती के दिन आप कैसे अपना confidence बढ़ा सकते हैं अपने घर में south east और south के बीच में एक छोटा सा ब्रास का लायन या भगवान नर्सिमा की photo लगा दीजे अगर आपके in laws आपको तंग करते हैं तो आपके बाद तंग नहीं करेंगे इस photo के पीछे अपनी photo लगा आपको confidence बढ़ेगा यह आज के दिन करकर देखिए और फिर मुझे बताएए अब बात करते हैं आपकी शादी की प्राब्लम की तो जिनकी शादी नहीं हो रही है यह उपाए सिरफ उस लड़के को या लड़की को करना है अच्छे दिन नहाद होकर तुलसी जी के पौदे क 12 चकर लगाएं आपकी 12 के 12 हाउसे परफेक्ट ओर्डर में आ जाएंगे फिर सूर्य देव को सीधे हाथ से 12 बार दूदर पित करें जिससे आपका सूर्य मस्बूत होगा अच्छे रिस्टे आएंगे इसके बाद सूर्य देव को लफ्ट हैंड से 12 बार जल अर्पित करें जिससे सूर्य चंद्रमा स्ट्रॉंग होंगे, आप इमोशनली स्ट्रॉंग होंगे, अच्छे लोग अट्राक्ट करेंगे, फिर सूर्य देव को प्रात्ना करें, ऐसा सेवन डेज लगातार करें, शादे की बाधायें दूर होंगी, आपका लेफ्ट और राइट माइंड एक पाने के क्या है फायते, इसके अलावा मैं आपको बताऊंगी, बीपी कंट्रोल करने के छोटे आसान घरेलू उपाए, जिससे धीरे धीरे आपके मेडिसन्स कम हो जाएंगी, बुरी नजर से कैसे बचना है ये कर जानेंगे, तो कल आपको समय पर मेरा इंतजार करना होगा और मैं आपकी परिशान्यों को दूर करने के लिए अपने पिटारे में से देर सारी चीज़े लाऊंगी, काफी साइंटिफिक चीज़े, ताकि आप समझ सकें कि मैं जो बोल रही हूँ, वो क्यों बोल रही हूँ, तो फिर कल में लगात करते हैं, तब तक अपना कयाल रख झात सकती हैं, गरफ बोल रही हूँ